Hello students, good morning all of you. आज हम बात करेंगे क्लास सेवन्थ के chapter number first nutrition in plants के बारे में। इस वीडियो में हम जो हमारे यूनिट टेस्ट फर्स्ट हैं उनका रिवीजन करेंगे। तो आज हम रिवाइज करेंगे चैप्टर फर्स्ट के वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन का, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट्स अपनी बुक और साइंस की नोटबुक क्या करेंगे, पास में लेके बैठेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो आपका सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, name the process by which green plants prepare their food. हमें उस प्रोसेस का नाम बताना है जिसके द्वारा जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो अपना खाना बनाते हैं। तो वो कौन सी प्रोसेस है जिसके द्वारा ग्रीन प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं, कौन सी प्रोसेस है? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, what type of plant is Cuscuta. जो कसकटा है वो किस तरीके का प्लांट है? तो देखो जब हमने चैप्टर पढ़ा था तो उसके अंदर जो हेट्रोट्रॉपिक प्लांट्स हैं उनको हमने फोर पार्ट्स में क्या किया था, डिवाइड किया था। तो सबसे फर्स्ट हमने बताया था पैरासाइटिक, फिर सेप्रोफाइटिक, थर्ड बताया था इंसेक्टिवोरस और फोर्थ बताया था सिम्बायोटिक। तो ये जो फोर टाइप्स हैं इनमें से कसकटा जो है वो कौन सा टाइप है? तो कौन सा टाइप है? पैरासाइटिक। कौन सा है? पैरासाइटिक। अब पैरासाइटिक जो होते हैं वो किस तरीके के होते हैं? पैरासाइटिक में क्या होता है कि इसके अंदर वो प्लांट्स होते हैं जो कि किसी और प्लांट्स पे, मतलब कि अपने फूड के लिए किसी अनदर प्लांट पे क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। तो कसकटा अमरबेल का भी यही काम होता है, किसी और प्लांट पे क्या होती है, डिपेंड होती है फूड के लिए, ठीक है। ना इसकी कोई रूट होती है, ना इसकी कोई लीव्स वगैरह होती हैं। तो ये कैसी होती है, येलोइश कलर की होती है। तो ये क्या होती है, किसी और प्लांट पे क्या होती है, डिपेंड होती है। तो ये किस तरीके का प्लांट है, पैरासाइटिक, ठीक है। नेक्स्ट है what are plants which eat insects called. अब हमने जो फोर टाइप्स के प्लांट्स को डिवाइड किया था इनके अंदर से ही वो कौन से प्लांट्स हैं, वो कौन से पौधे हैं जो कि इंसेक्ट्स को खाते हैं। तो कौन से खाते हैं, इंसेक्टिवोरस खाते हैं। अब इंसेक्टिवोरस का हमने एग्जाम्पल भी पढ़ा था, एक तो पिक्चर प्लांट और दूसरा कौन सा था, वीनस फ्लाई ट्रैप। पढ़े थे कि नहीं ये दो एग्जाम्पल, एक तो पिक्चर प्लांट और दूसरा वीनस फ्लाई ट्रैप। तो वो कौन से पौधे हैं जो कि क्या खाते हैं, इंसेक्ट्स को खाते हैं। तो कौन से हैं, इंसेक्टिवोरस हैं। उसके बाद है वाटर लाइकेन। लाइकेन क्या होते हैं, लाइकेन्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर फंगस और ग्रीन एल्गा जो है वो क्या रहते हैं, एक ही साथ रहते हैं, ठीक है। लाइकेन्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसके अंदर फंगस और ग्रीन एल्गा जो है वो एक साथ रहते हैं, ठीक है। तो ये वेरी शॉर्ट जो है आपके चार, ये आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे इस वीडियो के थ्रू। अगर फिर भी कोई दिक्कत है तो आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं, ठीक है। और इससे जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम शॉर्ट आंसर को रिवाइज करेंगे। तो आपका जो आज का वर्क है वो यही है कि आपको ये जो चार वेरी शॉर्ट हैं इनको अच्छे से विद स्पेलिंग क्या करना है, लर्न करना है, ठीक है।